हेलो दोस्तों, मैं अवनीश आप सबका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने YouTube channel the circle point पर। मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही शानदार तरीके से Simple Interest साधारण ब्याज की सीरीज चल रही है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है मेरे प्यारे दोस्तों। आज इसका तीसरा और महत्वपूर्ण लेक्चर होने वाला है। तो शुरू करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। पहला प्रश्न यहां पर देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, पहला प्रश्न कह रहा है 1600 की धनराशि पर दो वर्ष तीन महीने का साधारण ब्याज दो सौ बावन है, तो ब्याज की दर क्या बताना है मेरे प्यारे दोस्तों। हमें यहां पर बताना है कि ब्याज की दर क्या होगी। यहां पर देखिए दिया क्या हुआ है मेरे प्यारे मित्रों, सोलह सौ रुपए आपकी धनराशि है, मतलब मूलधन दिया हुआ है। पहले इस प्रश्न को हम बेसिक मेथड से सॉल्व करेंगे मेरे प्यारे मित्रों, उसके बाद इसका हम दूसरा अप्रोच देखेंगे। यहां पर देखिए दिया क्या है, पी आपको दिया हुआ है कितना, सोलह सौ, और कह रहा है कि दो वर्ष तीन महीने, तो टाइम कितना दिया हुआ है मेरे प्यारे मित्रों, यहां पर दो वर्ष मतलब टू ईयर और तीन मंथ दिया हुआ है, तीन मंथ। उसके बाद साधारण ब्याज कितना दिया हुआ है, दो सौ बावन, तो एसआई यहां पर मेरे प्यारे मित्रों कितना दिया हुआ है, दो सौ बावन रुपए। अब पूछ रहा है ब्याज की दर हमें बताना है, तो ब्याज की दर हम यहां पर हमें निकालना है मेरे प्यारे मित्रों, मतलब रेट निकालना है। यहां पर देखिए पी आपका सोलह सौ है, टाइम आपका दिया हुआ है दो साल तीन महीने, तो मेरे प्यारे दोस्तों इसको हम क्या बद कर लेंगे, इसको हम ईयर में कब-, तब्दील कर लेंगे। किस में बदल लेंगे, ईयर में बदल लेंगे, किसको, इस मंथ को। तो यहां पर देखिए दो साल हो गया, तीन मंथ है, और एक साल में कितने महीने होते हैं, बारह महीने होते हैं। तो इसको हम ईयर बनाने के लिए क्या, यहां देखिए बारह, और यहां से आ जाएगा आपका क्या, दो सही एक बटे चार वर्ष हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, दो सही एक बटे चार वर्ष हो जाएगा। और इसको हम छोटा कर दें तो चार दूनी आठ, और ये कितना हो जाएगा, नौ बटे में चार वर्ष हो जाएगा। ये कैसे हुआ मेरे प्यारे मित्रों, यहां पर देखिए, यहां पर आप देखेंगे तो ए वन ईयर बराबर कितना होता है, बारह मंथ के, तो एक मंथ बराबर आप क्या लिखेंगे, एक बटे में बारह ईयर के। तो यहां क्या किया हमने, एक बटे बारह से क्या कर दिया, गुणा कर दिया, तो यहां पर हमारा आ गया कितना, नौ बटे चार वर्ष आ गया। अब हमें क्या निकालना है मेरे प्यारे मित्रों, अब हमें निकालना है आर निकालना है। क्या निकालना है, आर निकालना है। एसआई आपका कितना दिया हुआ है यहां पर, एसआई आपका दिया हुआ है दो सौ बावन रुपए, मूलधन आपको दिया हुआ है सोलह सौ रुपए, और यहां पर जो टाइम हमने निकाला, यहां से क्या निकाला, नौ बटे चार वर्ष, और हमें क्या फाइंड करना है, रेट फाइंड करना है, तो यहां से हंड्रेड इन हो जाएगा।
अब देखिए इस प्रश्न को कैसे करेंगे, यहाँ पर देखिए कैसे इसको सॉल्व करेंगे। ये दो जीरो से दो जीरो हमारा कट जाएगा, ये चार चौक सोलह हो जाएगा और यहाँ से काटेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ दूनी अठारह हो जाएगा और कितना हो जाएगा, नौ आठ बहत्तर हो जाएगा। चार से काटेंगे तो यहाँ कितना आ जाएगा, सात। तो आर बराबर आपका कितना आ गया, सात, मतलब सात परसेंट रेट हो जाएगा। तो आर बराबर कितना हो गया मेरे प्यारे मित्रों, सात परसेंट। तो रेट कितना आ गया यहां से, सात परसेंट आपका हो गया। ये एकदम बेसिक अप्रोच है मेरे प्यारे मित्रों। यहां पर हमने लिखा एस आई बराबर P into R into T upon hundred के माध्यम से इस प्रश्न का उत्तर कितना आ जाएगा, रेट आपका कितना आ जाएगा, सात परसेंट। अब हम देखते हैं मेरे प्यारे मित्रों कि दूसरा अप्रोच क्या है इस प्रश्न का। तो सेकेंड अप्रोच देखते हैं क्या है। दूसरा अप्रोच क्या है देखेंगे मेरे प्यारे मित्रों। यहां पर देखिए दो वर्ष तीन महीने कितना दिया हुआ है, दो वर्ष तीन महीने। तो हम यहां पर देखिए आपका पी कितना दिया हुआ है, मूलधन कितना दिया हुआ है, सोलह सौ रुपए। और आपका जो टाइम बना अभी हमने आपको बताया तो दो वर्ष तीन महीने, तो इसको आप क्या लिखेंगे, दो सही तीन बटे बारह, और ये हो जाएगा दो सही एक बटे चार वर्ष हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दो सही एक बटे चार वर्ष। और एसआई आपका दिया हुआ है कितना मेरे प्यारे मित्रों, दो सौ बावन रुपए। बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत ही जबरदस्त लॉजिक है। यहां पर देखिए चार दूनी आठ और कितना हो जाएगा ये, नौ बट्टे चार वर्ष हो जाएगा। मेरे प्यारे मित्रों नौ बट्टे चार वर्ष में आपको ब्याज कितना मिला, दो सौ बावन रुपए का। कितना मिला, दो सौ बावन रुपए का। तो आप ऐसे कह सकते हैं कि नौ बट्टे चार वर्ष में आपको दो सौ बावन रुपए का ब्याज मिल रहा है, तो एक वर्ष का आपका ब्याज कितना है। यहां आप लिख सकते हैं कि एक वर्ष का आपका ब्याज कितना है, तो ये हो जाएगा नौ और यहां से हो जाएगा चार। यहां से काटेंगे तो कितना आ जाएगा ये, नौ दूनी अठारह और यहां पर कितना हो जाएगा नौ आठ बहत्तर। तो यहां से आठ चौक बत्तीस और आठ दूनी चार दूनी आठ तीन ग्यारह, तो कितना हो जाएगा एक सौ ब-, एक सौ बारह रुपए आपका क्या आ गया, एक वर्ष का ब्याज आ गया। ये एक वर्ष का ब्याज हो गया। एक वर्ष का ब्याज कितना आया, एक सौ बारह रुपए। अब आपसे कह रहा है कि ब्याज की दर, हम मेरे प्यारे मित्रों जानते हैं, अच्छी तरह जानते हैं कि जो रेट का परसेंट होता है मेरे प्यारे दोस्तों वो क्या होता है, एसआई अपान में मूलधन इंटू में हंड्रेड होता है। एसआई यहां देखिए आपका क्या है, <coughs> एक साल का एसआई कितना है, एक सौ बारह रुपए। यहां लिख लीजिए एक सौ बारह रुपए। मूलधन आपका कितना है, सोलह सौ रुपए है। कितना है, सोलह सौ है। इंटू में कितना है ये, हंड्रेड हो जाएगा। तो दो जीरो से दो जीरो काट देंगे और यहां से सोलह सत्ते एक सौ बारह, तो आर का जो परसेंट आ जाएगा मेरे प्यारे मित्रों वो कितना हो जाएगा, सात परसेंट। ये तरीका जबरदस्त है, जब भी आपको यहाँ समय दिया हुआ है, ब्याज आपका दिया हुआ है, तो आप रेट इस तरीके से निकालेंगे तो थोड़ा सा कैलकुलेशन दिख रहा होगा, लेकिन एक दो बार आप करेंगे तो आपका दिमाग जो है बहुत बेहतर ढंग से काम करेगा इस पर, और आप इस प्रश्न को फिर बहुत आसानी से सॉल्व कर ले जाएंगे। अगला सवाल देखते हैं मेरे प्यारे मित्रों, दो नंबर का सवाल क्या कह रहा है। दो नंबर का सवाल देखिए, दो नंबर का सवाल कह रहा है कि 6000 की राशि चार वर्षों में सात हजार दो सौ रुपए हो जाती है, यदि ब्याज की दर, ब्याज की दर क्या हो रही है, स्वयं की एक दशमलव पांच गुना हो जाती है, तब उसी धनराशि पर पांच वर्ष बाद मिश्रधन क्या होगा। क्या होगा, मिश्रधन हमसे पूछ रहा है मेरे प्यारे मित्रों। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, एकदम बेसिक अप्रोच से सॉल्व करेंगे। यहां पर देखिए, ये छह हजार आपका क्या दिया हुआ है, मूलधन दिया हुआ है। तो आप यहां पर आप लिख लीजिए। लिखने से क्या फायदा है कि आप समझते हैं कि सारी चीजें हमारे पास हैं और हमें निकालना क्या है, और आसानी से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। यहां पर देखिए पी आपका कितना दिया हुआ है, छह हजार रुपए। टाइम कितना दिया हुआ है मेरे प्यारे मित्रों, टाइम लिख लीजिए आप, यहां, यहां लिख लीजिए टाइम कितना हो जाएगा, ये चार वर्ष। टाइम आपका हो गया चार वर्ष। और ये जो सात हजार दो सौ रुपए है मेरे प्यारे मित्रों, ये आपका क्या है, ये आपका अमाउंट है। सात हजार दो सौ रुपए आपका क्या है, अमाउंट है। यदि ब्याज की दर स्वयं की, अब क्या करना है, उसी धनराशि पर पांच वर्ष बाद मिश्रधन क्या होगा। अब यहां से देखिए टाइम हमारे पास कितना है, चार साल का। पी यहां कितना है, छह हजार रुपए, और अमाउंट हमको दिया हुआ है सात हजार दो सौ रुपए। मेरे प्यारे मित्रों, अगर हम एस आई निकाल लें यहां से, तो एस आई बराबर क्या होता है, A minus P. A minus P मतलब मिश्र धन, मिश्र धन माइनस में मूलधन। तो यहां से देखिए कितना हो जाएगा, ये सात हजार दो सौ में से अगर हम छह हजार घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, यहां से बारह सौ आ जाएगा। कितना आ जाएगा, बारह सौ। तो एस आई कितना आ गया, बारह सौ आ गया। अब हमारे पास एस आई आ गया, मूलधन हमारे पास है, टाइम हमारे पास है, तो हम क्या निकालेंगे, दर निकालेंगे। तो रेट बराबर क्या होता है, यहां से आप जानते हैं कि एस आई इंटू में हंड्रेड अपान में पी इंटू में टी होता है। एस आई आपका कितना दिया हुआ है, एस आई आपका आया हुआ है बारह सौ रुपए, लिख दीजिए यहां पर हंड्रेड हो जाएगा। पी आपका कितना दिया हुआ है, पी आपका मतलब मूलधन कितना है, छह हजार रुपए, और यहां से टाइम आपका कितना है, चार साल का। तो यहां से देखिए दो जीरो से दो जीरो काट देंगे, यहाँ जीरो से जीरो काट देंगे और ये हो जाएगा कितना, छह दूनी बारह, तो चार पंचे बीस। आर कितना आ गया मेरे प्यारे मित्रों, पांच परसेंट। आर कितना आया, पांच परसेंट। अभी प्रश्न क्या कह रहा है कि जो दर हमारे पास आई है उसका क्या एक दशमलव पांच गुना हो जाती है। तो आप यहां पर लिख सकते हैं कि नई दर, नई दर हमारा क्या हो जाएगा, ये जो पांच परसेंट आया है इसका क्या है, एक दशमलव पांच गुना। तो हम इसको लिखेंगे कितना हो जाएगा, सात दशमलव पांच, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, तो सात दशमलव पांच आपकी ये क्या हो गई, नई दर आ गई। अब क्या है, नया समय भी दिया हुआ है, धनराशि कितना है, पांच वर्ष बाद, तो नया टाइम भी आपको दे दिया कितना, पांच वर्ष का। नई, नई हमारे पास ब्याज आ गया और नया टाइम आ गया। अब क्या पूछ रहा है, मिश्रधन क्या होगा। तो मिश्रधन बराबर क्या होता है मेरे प्यारे मित्रों, मिश्रधन बराबर होता है मूलधन प्लस में एसआई होता है। आप इसको लिख सकते हैं पी बराबर क्या होता है, सौ प्लस में आर टी अपान में हंड्रेड, ये होता है। पी आपका देखिए कहाँ है, पी आपका ये है, लिख लीजिए यहां से, पी आपका यहां से लिख लिए, ये हो जाएगा सौ। यहां से देखिए आर आपका कितना है, सात दशमलव पांच है, तो सात दशमलव पांच, और टी आपके पास कितना है, पांच वर्ष है, और यहां से कितना हो जाएगा, हंड्रेड एन, तो ये आ जाएगा कितना, ये हो जाएगा छः हजार इंटू में कितना हो जाएगा एक सौ, या पंद्रह पच, पाँच पचम पच्चीस हो जाएगा, और पाँच सत्ते पैंतीस दो सैंतीस, तो इसको हम लिख सकते हैं एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच अपान में कितना हो जाएगा, ये हंड्रेड एन हो जाएगा। यहाँ से दो जीरो से दो जीरो काट देंगे तो ये हो जाएगा एक सौ सैंतीस पाँच इंटू में छः, गुणा करेंगे छः पंचे तीस, तीन आया, छः सत्ते बयालीस, तीन पैंतालीस आया, चार छत्रीक अठारह, चार बाईस और छः कन्नम छः दो आठ, तो आठ हजार दो सौ पचास रुपये आपका क्या आ गया, मिश्रधन आ गया। क्या आया मेरे प्यारे मित्रों, मिश्रधन कितना आया, आठ हजार दो सौ पचास रुपए। इस तरीका बहुत ही जबरदस्त तरीका है, ये एकदम क्या है, बेसिक है। दिख रहा होगा कि बहुत सारा कैलकुलेशन हमने किया है, लेकिन क्या है, ये एकदम बेसिक अप्रोच है और इस माध्यम से आपको सीखने के लिए आप ऐसे माध्यम को अपना सकते हैं। <coughs> सॉरी मेरे दोस्तों, तो सीखने के लिए आप इस अप्रोच को आजमा सकते हैं, बहुत ही शानदार अप्रोच है, लेकिन परीक्षा में आपको ऐसे नहीं सॉल्व करना है क्योंकि आपका टाइम जो है पूरा निकल जाएगा। तो अब हम देखते हैं दूसरा अप्रोच क्या है इस प्रश्न को सॉल्व करने का। यहां से देखिए, यहां पर देखिए दूसरा अप्रोच क्या है इस प्रश्न को सॉल्व करने का। तो यहां पर देखिए मेरे प्यारे मित्रों कि P बराबर कितना दिया हुआ है, पी आपका दिया हुआ है कितना, छह हजार रुपए, और यहां से आपका अमाउंट कितना दिया हुआ है, सात हजार दो सौ रुपए। टाइम आपको दिया हुआ है चार साल का, चार साल का। अब यहां पर देखिए मूलधन आपका कितना है, छह हजार रुपए है। छह हजार से कितना बन गया, सात हजार दो सौ रुपए बन गया। कितना बन गया, सात हजार दो सौ। तो कितना बढ़ गया मेरे प्यारे मित्रों, तो बारह सौ रुपए यहां से बढ़ गया। ये जो बारह सौ रुपए है मेरे प्यारे मित्रों, ये क्या है आपका, ये जो बारह सौ रुपए है यही आपका क्या है, एसआई है, मतलब ब्याज है। तो ये जो बारह सौ रुपए है मेरे प्यारे मित्रों, कितने साल का है, चार साल का है। कितने साल का है, चार साल का है। तो एक साल का कितना हो जाएगा मेरे प्यारे मित्रों, एक साल का कितना हो जाएगा, यहां से निकालिए बारह सौ बटे में कितना हो जाएगा, चार, तो चार तिहाई बारह, तीन सौ रुपए। एक साल का ब्याज आया तीन सौ रुपए। अब हमें ब्याज क्या निकालना है, <clears throat> रेट निकालना है, दर निकालना है। तो दर बराबर क्या होता है, रेट बराबर हो जाए, ब्याज एक साल का कितना हो गया तीन सौ रुपए, और मूलधन आपका कितना है यहां से देखिए छह हजार और सौ परसेंट, तो यहाँ से कितना हो, जीरो से दो जीरो काट देंगे, यहाँ जीरो से छह पंचे तीस, तो कितना हो जाएगा पांच परसेंट। रेट आपका कितना आ गया, <coughs> रेट आया आपका यहां से कितना, पांच परसेंट। अब कह रहा है कि दर क्या हो रही है, एक दशमलव पांच गुना हो जा रही है, तो इसी का क्या करिए, एक दशमलव पांच गुना कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा सात दशमलव पांच, सात दशमलव पांच बन जाएगा ये। अब कह रहा है कि समय जो है वो क्या है, पांच वर्ष बाद का मिश्रधन बताना है। मेरे प्यारे मित्रों, अगर आपका मूलधन हम मान लें सौ है, कितना है, सौ है, और ब्याज कितना है, सात दशमलव पांच है, और पांच साल का कितना हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा ये सैंतीस दशमलव पांच। अगर मूलधन आपका सौ है, सौ पर ब्याज आपको कितना मिल रहा है, सैंतीस दशमलव पांच। कितना मिल रहा है, सैंतीस दशमलव पांच। तो आपका मेरे प्यारे मित्रों मिश्रधन कितना हो जाएगा, मिश्रधन आपका बनेगा एक सौ सैंतीस दशमलव पांच, और मूलधन क्या होता है, अपने आप का सौ परसेंट होता है। तो यहां से आप निकालेंगे मिश्रधन, तो ए बराबर क्या हो जाएगा ये, यहां से आप क्या ले लेंगे मूलधन, और यहां से आपको क्या निकाला मिश्रधन, तो जो निकालना है उसको हम क्या करेंगे गुणा कर देंगे, तो यहां से आ जाएगा आठ हजार दो सौ पचास रुपए। कितना आ जाएगा आठ हजार दो सौ पचास रुपए। ये तरीका बहुत ही शानदार है और बहुत ही जबरदस्त है मेरे प्यारे मित्रों। इस तरीके से आप प्रश्नों को सॉल्व करेंगे एग्जाम में तो आपका टाइम भी बचेगा और आप अच्छी तरीके से दो नंबर सिक्योर कर ले जाएंगे। तो आगे का चलते हैं प्रश्न देखते हैं मेरे प्यारे मित्रों। तीन नंबर का सवाल देखिए क्या कह रहा है मेरे प्यारे मित्रों।
तीन नंबर का सवाल देखिए, मोहन कुछ धनराशि को नौ परसेंट साधारण ब्याज दर से तथा उसी के बराबर राशि को दस परसेंट की साधारण ब्याज दर से दो वर्षों के लिए उधार देता है। कितने? दो सालों के लिए उधार देता है। उसे सात सौ साठ ब्याज के रूप में प्राप्त होते हैं। तो, तो उधार दी गई प्रत्येक धनराशि क्या होगी? हमें यहां क्या बताना है मेरे प्यारे मित्रों? मूलधन निकालना है। क्या निकालना है? मूलधन निकालना है। और दो यहां पर जितना ये नौ परसेंट और सात परसेंट के ब्याज का योग कितना दिया हुआ है? सात सौ साठ रुपए दिया हुआ है। टाइम कितना है? दो वर्ष की बात कर रहा है। तो यहां से अगर हम देखें, हम अच्छी तरह जानते हैं कि एस आई बराबर क्या होता है? P into R into T upon में क्या होता है? हंड्रेड एन होता है। एस आई बराबर क्या होता है? P into R into T upon hundred N होता है। अब यहां से हमें मूलधन ज्ञात करना है, तो हम यहां क्या लिख लेंगे? P इंटू में आर इंटू में टी अपान में कितना हो जाएगा? हंड्रेड एन हो जाएगा। क्योंकि यहां पर दोनों एस आई मतलब एस आई वन लिख सकते हैं आप, एस आई टू का जो योग दिया हुआ कितना दिया हुआ? सात सौ साठ रुपए आपसे दिया हुआ है। तो हमने यहां पर देखो P into R into T upon hundred N. फिर आप यहां पर आप लिख दीजिए P into R into T upon में हंड्रेड एन, और कितना दिया हुआ है? सात सौ साठ रुपए दिया हुआ है। कितना दिया हुआ? सात सौ साठ। अब देखिए नौ परसेंट साधारण ब्याज की दर पर, तो P यहां से कितना हो जाएगा आपका? बहुत एकदम बेसिक अप्रोच बता रहे हैं। जो भी कमजोर विद्यार्थी है, जो बहुत कमजोर है, जिनको मैथ सीखना है जीरो लेवल से, वो भी इस प्रश्न, इस लेक्चर को मेरे प्यारे मित्रों देख सकते हैं और मैथ को सीख सकते हैं। यहां से देखिए पी आर कितना आया आपका, आर यहां से कितना है? नौ है, और टाइम कितना दिया हुआ है? दो साल का। फिर यहां से देखिए पी और आर कितना दिया हुआ है? दस परसेंट का, टाइम कितना हुआ है? दो साल का, इंटू हंड्रेड एन, और ये कितना हो जाएगा? सात सौ साठ के। यहां से देखिए मेरे प्यारे मित्रों, यहां देखिए नौ दूना अठारह और दस दूना बीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा? नौ दूनी अठारह, तो ये लिख दीजिए अठारह पी, और ये कितना हो जाएगा? हंड्रेड एन, और यहां से कितना? दस दूना बीस पी, बीस पी अपान में कितना हो जाएगा? हंड्रेड एन हो जाएगा, बराबर में कितना? सात सौ साठ। अठारह और बीस को जोड़ेंगे मेरे प्यारे मित्रों तो कितना हो जाएगा आपका? अड़तीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा अड़तीस पी, और यहाँ से क्या हो जाएगा आपका हंड्रेड हो जाएगा और कितना हो जाएगा सात सौ साठ। अब यहाँ देखिए तिर्यक गुणा करेंगे, तिर्यक गुणा कर देंगे तब हम P का मान यहाँ से निकालेंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, P बराबर आ जाएगा आपका सात सौ साठ इंटू में हंड्रेड एन, यहाँ से आपका आ जाएगा अड़तीस, और यहाँ से देखिए अड़तीस दूना क्या होता है, छिहत्तर होता है। तो कितना आ जाएगा आपका मूलधन, दो हजार रुपए। मूलधन आपका कितना आ जाएगा, दो हजार आ जाएगा। ये मेरे प्यारे मित्रों एकदम बेसिक अप्रोच है। क्या है, एकदम बेसिक अप्रोच है। यहां पर कहा है, आपने देखा प्रश्न ने जो कहा उसी के अकॉर्डिंग हमने इस प्रश्न को सॉल्व किया। अब हम देखेंगे मेरे प्यारे मित्रों कि इसका दूसरा अप्रोच क्या है जो हम परीक्षा में लागू कर सकते हैं और परीक्षा में उनको हम सिक्योर कर सकते हैं अपने दो नंबर को। यहां देखिए, अब हम इसका दूसरा मेथड देखेंगे। दूसरा मेथड देखेंगे मेरे प्यारे मित्रों, तो आर कितना दिया हुआ है यहाँ से पहले नौ परसेंट और यहाँ पर are to कितना है दस परसेंट है। रेट ऑफ इंटरेस्ट, यहाँ पर रेट कितना दिया हुआ है, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो कितना है नौ परसेंट का है। अगर रेट नौ परसेंट का है तो दो साल का एसआई कितना हो जाएगा, दर आपकी कितना है नौ परसेंट है, तो दो साल का आपका एसआई कितना हो जाएगा, नौ दूनी अठारह हो जाएगा और यहां से कितना हो जाएगा दस दूनी बीस हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, क्योंकि रेट आपको कितना है नौ परसेंट है, तो नौ परसेंट के रेट पर दो साल का एसआई कितना हो गया अठारह, और यहीं से कितना दस परसेंट के रेट से दो साल का एसआई कितना हो गया बीस, तो कितना हो जाएगा टोटल कितना हो गया मेरे प्यारे मित्रों, ये टोटल कितना आया आपका, टोटल आपका आ गया कितना अड़तीस रुपए का, अड़तीस रुपए का आ गया। पूछ रहा है कि प्रत्येक धनराशि क्या होगी, मतलब मूलधन हमें बताना है, तो मूलधन निकालना है और टोटल कितना दिया हुआ ये सात सौ साठ के, तो हो जाएगा सात सौ साठ और यहां से कितना हो जाएगा अड़तीस और इंटू में आप क्या ले लेंगे सौ ले लेंगे अब, क्योंकि आपको मूलधन ज्ञात करना है। तो यहां से कितना आ जाएगा दो हजार रुपए आपका उत्तर हो जाएगा, दो हजार रुपए आपका उत्तर हो जाएगा। तो मूलधन आप इस तरीके से आप परीक्षा में इन सवालों को सॉल्व करेंगे। तो कौन सा ऑप्शन यहां पर दिया हुआ है मेरे प्यारे मित्रों, डी वाला ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं मेरे प्यारे मित्रों, चार नंबर का सवाल। चार नंबर का सवाल देखिए, यदि किसी धनराशि पर साढ़े सात परसेंट वार्षिक दर से पंद्रह माह का साधारण ब्याज उसी धनराशि पर साढ़े बारह परसेंट वार्षिक दर से आठ माह के साधारण ब्याज से बत्तीस दशमलव पाँच जीरो ज्यादा है, तब धनराशि रुपए में क्या होगी? क्या बताना है आप? सेम पैटर्न का सवाल है मेरे प्यारे मित्रों, बस थोड़ा सा इसमें क्या है, हल्का सा क्लाइमेक्स है जो अभी हम आपको बताएंगे। यहां देखिए, इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, पहले एकदम बेसिक मेथड से सॉल्व करेंगे, उसके बाद हम आपको दूसरा मेथड बताएंगे जिससे आपको परीक्षा में आप उस मेथड को लगा सकते हैं और अपने दो नंबर सिक्योर कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए किसी धनराशि का साढ़े सात परसेंट यहाँ पर कितना दिया हुआ है पंद्रह माह का, और यहाँ साढ़े बारह परसेंट वार्षिक दर से आठ माह का। तो आप यहाँ देखिए हमें क्या निकालना है, पी निकालना है। क्या निकालना है, पी निकालना है। और रेट कितना दिया हुआ है पहला, यहां से देखिए सात दूनी चौदह कितना हो जाएगा पंद्रह बटे में दो परसेंट। यहां से टाइम कितना दिया हुआ है मेरे प्यारे मित्रों, पंद्रह महीने माह दिया हुआ है, तो इसको हम क्या करेंगे ईयर में बदल लेंगे। और दूसरा आपका कितना दिया हुआ है बारह दूनी चौबीस कितना हो जाएगा पच्चीस परसेंट, पच्चीस बटे में दो हो जाएगा। और यहाँ से टाइम आपका कितना दिया हुआ है, टाइम आपका दिया हुआ है आठ में, तो इसको क्या कर लेंगे आठ बटे में बारह लिख लेंगे। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, यहां तक तो आप आसानी से समझ रहे होंगे, क्योंकि ऐसी ऐसी जो ऐसी जो क्रियाएं हुई हैं मेरे प्यारे मित्रों उसको हमने आपको पीछे वाले प्रश्न में बताया है। अब यहां देखिए क्या कह रहा है, अगर हम इसको गुणा करें आर इंटू टी को और यहाँ आर इंटू टी को, तो यहां से आपका निकल के आता है कितना आ जाएगा, यहां से आपका निकल के आता है पंद्रह पंद्रह में कितना होता है दो सौ पच्चीस, और कितना हो जाएगा बारह दूनी चौबीस, बारह दूनी चौबीस आ गया। और यहां से कितना हो जाएगा पच्चीस अट्ठे कितना होता है दो सौ होता है, और बारह दूनी चौबीस, ये हो गया आपका। अब कौन सा ज्यादा है कौन कम है, यहां पर देखिए कह रहा है कि बत्तीस दशमलव पांच जीरो ज्यादा हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, यहां से लेंगे P इंटू में कितना हो जाएगा दो सौ पच्चीस बटे में आपका कितना हो जाएगा चौबीस हो जाएगा, और इंटू में कितना हंड्रेड ले लेंगे, और यहां से कितना हो जाएगा आपका P इंटू में कितना हो जाएगा ये दो सौ बटे में आप क्या ले लेंगे चौबीस इंटू में हंड्रेड ले लेंगे, और बराबर किसके कर देंगे बत्तीस दशमलव पांच जीरो के। अब यहां से देखिए हर हमारा क्या है सेम है, हर क्या है हमारा सेम है, तो यहां से घटाएंगे तो कितना आ जाएगा P बराबर P इंटू कितना आ जाएगा, यहां से आ जाएगा पच्चीस, और यहां से बन जाएगा आपका कितना चौबीस सौ, और कितना आ गया यहां से बत्तीस दशमलव पांच जीरो। अब यहां क्या करेंगे हम इसको गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा बत्तीस पचास हो जाएगा, और यहां से कितना बनेगा आपका चौबीस, और यहां से बन जाएगा आपका पच्चीस, पच्चीस आएगा। अब यहां पर देखिए गुणा करेंगे का, सॉरी काटेंगे इसको, तो यहां से पच्चीस इक्यानम पच्चीस आ जाएगा, और पच्चीस यहाँ कितना हो जाएगा आपका पचहत्तर हो जाएगा। अब यहां से देखिए तेरह चौका बावन पाँच आया, तेरह दूनी छब्बीस पाँच कितना होता है इकतीस, तो तीन हजार एक सौ बीस रुपए आपका क्या आ गया, मूलधन आ गया। कितना, तीन हजार एक सौ बीस रुपए आपका मूलधन आ गया। अगर आपको यहीं शॉर्टकट देखना है मेरे प्यारे मित्रों, इसको शॉर्ट अप्रोच देखना है, तो यहीं पर आप क्या ले लेंगे, डिफरेंस ले लेंगे। क्या ले लेंगे, यहीं पर आप क्या ले लेंगे, डिफरेंस ले लेंगे। देखिए यहां पर यही हम इसको बता रहे हैं। यहां देखिए, यही क्या कर लेंगे हम मेरे प्यारे मित्रों, यहां पर देखिए डिफरेंस हम करेंगे, क्योंकि कितना ज्यादा है, बत्तीस दशमलव पांच जीरो ज्यादा है, तो यहां से कितना ज्यादा हो जाएगा। यहां से डिफरेंस देखिए कितना आकार आ रहा है, ये आ रहा है पच्चीस बट्टे में कितना, चौबीस परसेंट का, परसेंट में आ गया, और परसेंट में मतलब कितना, चौबीस पच्चीस बट्टे में चौबीस रुपए का यहां पर क्या आ रहा है, आपसे ज्यादा हो रहा है, और किसके बराबर हो जाएगा ये, बत्तीस दशमलव पांच जीरो के बराबर हो जाएगा। अब हम क्या लेंगे, एक परसेंट बराबर आपका कितना हो जाएगा ये, तो यहां से बत्तीस दशमलव पांच जीरो कितना हो जाएगा, पच्चीस इंटू में कितना, चौबीस, और मूलधन अपने आप का क्या होता है, सौ परसेंट होता है, तो सौ परसेंट होता है, तो यहां से कितना आ जाएगा, तीन हजार एक सौ बीस रुपए आ जाएगा। कितना आ जाएगा, तीन हजार एक सौ बीस रुपए। तो यही यहाँ ये है बेसिक अप्रोच, इसके भी माध्यम से आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ये बहुत ही जबरदस्त तरीके से। अगला सवाल देखते हैं मेरे प्यारे मित्रों, पांच नंबर का सवाल। पांच नंबर का सवाल देखिए क्या कह रहा है। एक व्यक्ति कोई धनराशि पांच वर्षों के लिए उधार लेता है। कितने, पांच वर्षों के लिए उधार लेता है, और मूलधन, मूलधन व फिर कुल ब्याज का अनुपात पांच अनुपात दो है, तो मूलधन व ब्याज दर का अनुपात ज्ञात कीजिए। क्या बताना है, मूलधन व फिर ब्याज दर का अनुपात हमें बताना है। यहां पर देखिए दिया क्या है, पी आपको दिया हुआ है कितना, पांच, एस आई आपको कितना दिया हुआ है, दो, टाइम आपसे कितना दिया हुआ है, पांच वर्ष, और हमसे क्या पूछ रहा है, रेट पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है, रेट पूछ रहा है। तो दर बराबर क्या होता है मेरे प्यारे मित्रों, रेट हमसे पूछ रहा है, तो दर बराबर क्या होता है, यहां दर बराबर क्या होता है, एस आई इंटू में हंड्रेड एन, और यहां से क्या हो जाएगा, पी इंटू टी हो जाएगा। तो एस आई आपका कितना है, दो है, और यहां से कितना हो जाएगा, हंड्रेड एन, और पी आपका कितना है, पी यहां से देखिए कितना है, पांच है, और टी कितना है, पांच है, कितना हो जाएगा ये।
यहां से पांच पचम पच्चीस हो जाएगा, पांच पचम पच्चीस चौका सौ, चार दूनी आठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? आठ। आठ आ गया आपका क्या रेट, रेट कितना आ गया? आठ परसेंट का रेट आपका आया कितना? पार्स सॉरी आठ परसेंट। तो कह रहा है कि मूलधन व ब्याज दर का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो मूलधन और ब्याज का हमें अनुपात बताना है। मेरे प्यारे मित्रों, यहां पर यह समझिए कि मूलधन जो होता है वो अपने आप का क्या होता है? सौ परसेंट होता है। क्या होता है? सौ परसेंट। तो यहां पर हम कर लेंगे कि लेट माना कि हमारा मूलधन कितना है? सौ परसेंट है। तो हमका हमें क्या बताना है? रेशियो बताना है। किसका बताना है? पी और ऐसा सॉरी रेट का। तो यहां पर कितना हो जाएगा ये सौ, और यहां से आपको कितना हो जाएगा आठ। तो काटेंगे कितना, चार से काटेंगे तो ये पच्चीस, और यहां से कितना हो जाएगा दो। ये हो जाएगा इस प्रश्न का उत्तर। यही है इस प्रश्न का उत्तर। तो कौन सा ऑप्शन यहां पर दिख रहा है मेरे प्यारे मित्रों? डी वाला आपको सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का। अगला सवाल देखते हैं मेरे प्यारे मित्रों, छह नंबर का सवाल क्या कह रहा है। छह नंबर का सवाल देखिए, कोई धनराशि साधारण ब्याज की किसी वार्षिक दर से पांच वर्ष में दुगनी हो जाती है तथा किसी अन्य दर से बारह वर्ष में तिगुनी हो जाती है, तो कम ब्याज की वार्षिक दर क्या है। मतलब कह रहा है कि जिस पर कम रेट हो वही हमें यहां पर बताना है। और ऐसा प्रश्न हमने आपसे पिछले वाले लेक्चर में आपको कराया है। तो यहां पर देखिए दर क्या हो रही है, पांच वर्षों में क्या हो रहा है, दोगुना हो रहा है। तो रेट बराबर हमने आपको बताया था, रेट बराबर क्या होता है, एन माइनस वन अपान में टी, अपान में टी इंटू में क्या हो जाएगा, हंड्रेड एन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, हंड्रेड एन हो जाएगा। एन का मतलब क्या है यहां पर, एन का मतलब है कि दुगुनी हो जाती है। एन बराबर कितना हो जाएगा यहां से, एन बराबर आपका हो जाएगा कितना, दो। और टाइम आपको दिया हुआ है कितना, पांच वर्ष। कितना दिया हुआ है, पांच वर्ष दिया हुआ है। तो यहां से देखिए एन का मान कितना है यहां पर, दो माइनस में वन, टी आपका कितना दिया हुआ है, पांच इंटू में हंड्रेड एन हो जाएगा। तो यहां कितना आ जाएगा, बीस परसेंट। तो रेट कितना आ जाएगा आपका यहां से, बीस परसेंट। अब क्या कह रहा है, तथा किसी अन्य दर से बारह वर्ष में तिगुनी हो जाती है, तो दूसरा रेट हमें बताना है यहां पर। एन कितना है यहां से, एन कितना है मेरे प्यारे मित्रों, एन यहां से आपका कितना है, तीन गुना है। तो एन बराबर कितना लिखेंगे यहां, एन बराबर लिखेंगे तीन। तो यहां पर लिखेंगे तीन माइनस वन, और कितना समय दिया हुआ है, बारह वर्ष का समय दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा हंड्रेड एन। और यहां से देखिए क्या आ जाएगा आपका, दो बटे में बारह इंटू में कितना, हंड्रेड, तो दो छंग बारह और इसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा पचास और कितना हो जाएगा तीन, तो कितना लिख देंगे इसको सोलह सही दो बटे तीन परसेंट, तो सोलह सही दो बटे तीन परसेंट हो जाएगा। अब क्या कह रहा है, कम ब्याज की वार्षिक दर क्या है? जो कम ब्याज की वार्षिक दर, तो कौन बीस परसेंट अधिक है तो कम कौन सा है, तो सोलह सही दो बटे तीन परसेंट क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन, डी वाला ऑप्शन इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा मेरे प्यारे मित्रों। अगला सवाल क्या कह रहा है मेरे प्यारे मित्रों, यहां देखिए, पांच वर्ष बाद, पांच वर्ष बाद किसी मूलधन तथा मिश्र धन का अनुपात दस अनुपात बारह है, तब वार्षिक ब्याज दर क्या होगी? क्या बताना है, वार्षिक ब्याज दर निकालना है। और दिया क्या है मेरे प्यारे मित्रों, मूलधन और मिश्र धन यहां पर दिया हुआ है और क्या पूछ रहा है कि वार्षिक ब्याज दर क्या होगी। तो यहां पर देखिए मूलधन और मिश्र धन आपको दिया हुआ है और हम जानते हैं मूलधन यहां से कितना आपका है, दस है और ए कितना है, बारह है, मतलब अमाउंट कितना है, बारह है। अब यहां से देखिए एसआई आपका कितना हो जाएगा, यहां से एसआई आपका आ जाएगा कितना, दो, कितना हो जाएगा, एसआई आपका हो जाएगा दो। और क्या कह रहा है, वार्षिक ब्याज दर क्या होगी, तो हमें क्या बताना है, रेट बताना है, रेट बताना है। और हम अच्छी तरह जानते हैं कि दर का परसेंट बराबर क्या होता है, ब्याज बटे में मूलधन इंटू में हंड्रेड होता है। तो यहां से क्या आ जाएगा आपका बीस परसेंट, कितना आ जाएगा मेरे प्यारे मित्रों, बीस परसेंट आपका रेट हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन यहां दिख रहा है मेरे प्यारे मित्रों, डी वाला ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा, डी वाला। अगला सवाल देखते हैं मेरे प्यारे मित्रों, आठ नंबर का सवाल देखिए, आठ नंबर का सवाल, यदि एक रुपए पर एक माह का साधारण ब्याज एक पैसा है, क्या कह रहा है, एक रुपए पर एक माह का साधारण ब्याज एक पैसा है तो वार्षिक दर प्रतिशत कितना होगा? क्या बताना है, वार्षिक दर प्रतिशत बताना है। और यहां से देखिए दिया क्या है, P बराबर एक रुपए, टाइम जो दिया हुआ है वो कितना, एक माह का दिया हुआ है, माह का दिया हुआ है, तो हम इसको क्या कर लेंगे, वर्ष में बदल लेंगे, तो क्या हो जाएगा, एक बटे बारह हो जाएगा। और जो एसआई दिया हुआ है मेरे प्यारे मित्रों, जो ब्याज दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, एक पैसा दिया हुआ है। ब्याज कितना, एक पैसा दिया हुआ है, तो इसको हम रुपए में बदल लेंगे, एक बटे सौ रुपए में कर देंगे, क्योंकि यहां पर आपका ये मूलधन क्या है, रुपए में है। तो वार्षिक दर बताना है, मतलब रेट बताना है।
तो रेट कैसे निकालेंगे? हम जानते हैं कि रेट बराबर क्या होता है, एस आई इंटू में हंड्रेड एन, और यहां से क्या हो जाएगा, पी इंटू टी हो जाएगा। एस आई आपका कितना है, एस आई आपका एक बटे में सौ है, और यहां से कितना हो जाएगा सौ, और पी आपका कितना है एक है, और टाइम कितना दिया हुआ है एक बटे बारह दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, एक बटे बारह दिया हुआ है। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे, यहां से ये सौ से सौ कट जाएगा और ये जो बारह है ये ऊपर चला जाएगा, और ये आर बराबर कितना जाएगा बारह परसेंट। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा, बारह परसेंट। बहुत ही शानदार सवाल है, बहुत ही जबरदस्त सवाल है। और यहां पर देखिए सी वाला ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न का। अगला सवाल देखते हैं मेरे प्यारे मित्रों, नौ नंबर का सवाल। कोई धनराशि साधारण ब्याज पर पांच वर्षों में एक हजार बीस रुपए तथा आठ वर्षों में बारह सौ रुपए हो जाती है, तो मूलधन का मान क्या है? हमें क्या बताना है, मूलधन का मान क्या है। बहुत ही शानदार सवाल है, बहुत ही जबरदस्त सवाल है मेरे प्यारे मित्रों। तो देखते हैं इस प्रश्न को हम कैसे सॉल्व करते हैं। यहां पर देखिए, कोई धनराशि साधारण ब्याज पर पांच वर्षों में एक हजार बीस रुपए है, कितना, एक हजार बीस। आठ वर्षों में कितना हो रही है, बारह सौ रुपए हो जाती है। तो मूलधन क्या है मेरे प्यारे मित्रों, आप बताइए कि एक हजार बीस रुपए क्या है, ये एक हजार बीस रुपए ये क्या है? तो हम यहां लिख ले रहे हैं, यहां से देखिए पहले इसको लिख लेंगे, इससे लिख लेंगे तो थोड़ा सा आसान रहेगा। ये आठ साल, आठ साल का क्या है ये बारह सौ रुपए, आप बताएंगे क्या है बारह सौ रुपए। और यहां से पांच साल का, पांच साल का कितना है एक हजार बीस रुपए। मेरे प्यारे मित्रों, ये जो बारह सौ रुपए है ये क्या है? ये बारह सौ रुपए आपका क्या है, मिश्र धन है। क्या है? मिश्र धन है। और इसमें क्या चीजें, कौन कौन सी चीजें जुड़ी हुई हैं? तो पी और एस आई इसमें समाहित है। ये क्या है आपका? मिश्र धन है। आठ वर्षों का मिश्र धन कितना हो रहा है? बारह सौ, और पांच सालों का कितना हो रहा है? एक हजार बीस रुपए। तो हम अगर इसमें से घटाएंगे, आठ में से पांच गए कितना हो जाएगा? तीन। तो तीन, ये तीन घटा देंगे तो तीन साल का ब्याज यहां देखिए कितना हो रहा है। यहां से घटाएंगे तो जीरो हो जाएगा। दस में से दो गए कितना हो जाएगा? आठ और एक। तो तीन साल में कितना ब्याज मिल गया? एक सौ अस्सी रुपए का। तो एक साल में कितना मिल जाएगा? एक साल में आपको कितना मिल जाएगा? साठ रुपए का। ब्याज आपका कितना बन गया? एक साल का साठ रुपए आपका क्या हो गया? ब्याज हो गया। क्या हो गया? ब्याज हो गया।
हमसे पूछ रहा है कि मूलधन क्या होगा, और जबकि हम अच्छी तरह जानते हैं कि ए बराबर क्या होता है मेरे प्यारे मित्रों, P प्लस एस आई होता है। क्या होता है? P प्लस एस आई होता है। अगर हमारे पास ब्याज रहेगा और ब्याज हमारे पास कितना है, एक साल का साठ रुपए है, और अमाउंट कितना है, अमाउंट हमारे पास दिया हुआ है ये कितना, पांच साल का। तो पांच साल का यहाँ पर एक साल का एस आई साठ है, तो हम पांच साल का क्या निकाल लेंगे, पांच साल का एस आई निकाल लेंगे। तो यहाँ पर पांच से गुणा कर दीजिए और यहाँ भी पांच से गुणा कर दीजिए। क्या करेंगे, पांच से गुणा करेंगे तो पांच साल का एस आई कितना हो जाएगा, क्या छह पंचे तीन, कितना हो जाएगा, तीन सौ रुपए। अब हम क्या करेंगे, अब हमारा पांच साल का क्या आ गया, अमाउंट आ गया और पांच साल का ब्याज आ गया। तो अब हम क्या निकालेंगे, मूलधन निकालेंगे। तो मूलधन बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ए माइनस में क्या हो जाएगा, एस आई हो जाएगा। मूलधन कितना है, पांच साल कितना, एक हजार, सॉरी मिश्र धन एक हजार बीस में, और एस आई कितना हो जाए यहाँ पे तीन सौ। तो कितना आ जाएगा मेरे प्यारे मित्रों, ये सात सौ बीस रुपए आपका आ जाएगा। क्या आ जाएगा, सात सौ बीस रुपए आपका क्या आ जाएगा, मूलधन आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन यहां पर दिख रहा है मेरे प्यारे मित्रों, डी वाला ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न में। तो अगला सवाल देखते हैं मेरे प्यारे मित्रों, दस नंबर का सवाल। दस नंबर का सवाल देखिए, सेम पैटर्न का सवाल है, बहुत ही जबरदस्त सवाल है। और यहां पर पूछा है क्या है, ब्याज की दर बताना है। कोई धनराशि साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष तथा पांच वर्ष में के अंत में क्रमशः कितना बारह हजार नौ सौ और चौदह हजार दो सौ पचास रुपए हो जाती है, तो ब्याज की दर बताइए। क्या बताना है, ब्याज की दर हमें बताना है। अभी हम पिछला वाला जो सवाल कर रहे थे उसमें क्या निकाले थे, उसमें हमने मूलधन निकाला था, और यहां क्या बताना है, ब्याज की दर बताना है। तो सेम पैटर्न का सवाल है और सेम प्रक्रिया से हम इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे। यहां देखिए पांच साल का मिश्रधन कितना हो जा रहा है, ये चौदह हजार दो सौ पचास, और यहां पर देखिए पांच चार साल का कितना हो रहा है मिश्रधन यहां से बारह हजार नौ सौ। तो घटाएंगे यहां पर, घटाएंगे तो एक साल, एक साल का ब्याज कितना आ जाएगा, यहाँ पर जीरो आ जाएगा, यहां से कितना आ जाएगा पांच आ जाएगा, और बारह में से नौ घटाएंगे कितना है तीन, तो एक साल का ब्याज कितना आ जाएगा एक हजार तीन सौ पचास। तो एक साल का ब्याज आ गया एक हजार तीन सौ पचास। तो हम क्या करेंगे, चार साल का निकाल लेंगे। तो चार साल का निकाल लेंगे तो चार से गुणा यहां भी कर देंगे, तो चार से गुणा यहां भी कर देंगे, तो हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये हो जाएगा जीरो चार पंचे बीस, दो आया चार तीन बारह और दो कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा। कितना हो जाएगा चौदह, चार एक अन्नम चार एक पाँच, कितना हो जाएगा चौवन सौ यहाँ से आ जाएगा। तो यहाँ पर चार साल का एसआई कितना हो गया चौवन सौ रुपये, और यहाँ से कितना है चार साल का मिश्र धन बारह हजार नौ सौ। तो हमें क्या निकालना है मूलधन, तो मूलधन निकालना है तो यहाँ बारह हजार नौ सौ में से क्या करेंगे ये चौवन सौ घटा देंगे। क्या करेंगे घटा देंगे, यहाँ जीरो यहाँ जीरो, नौ में से चार गए कितना आ जाएगा, नौ में से चार गए पाँच और बारह में से बारह में से पाँच गए सात, तो मूलधन आपका कितना आ गया सात हजार पाँच सौ। सात हजार पाँच सौ रुपये आपका मूलधन आ गया। और यहाँ पर ब्याज एक साल का कितना हुआ है एक हजार तीन सौ पचास। हमसे पूछा क्या है मेरे प्यारे मित्रों, हमें दर बताना है, तो रेट बताना है, तो दर का परसेंट बराबर क्या होता है, दर का परसेंट कितना हो जाएगा, यहाँ पर ब्याज कितना है एक हजार तीन सौ पचास एक साल का ब्याज हो गया, और ये सात हजार पाँच सौ क्या हो गया आपका मूलधन हो जाएगा। क्या हो जाएगा मूलधन हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए मेरे प्यारे मित्रों, यहाँ से देखिए दो जीरो से दो जीरो काट देंगे, पच्चीस से काटेंगे तो पच्चीस तिया पचहत्तर हो जाएगा, और यहाँ कितना हो जाएगा, यहाँ देखिए पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और पच्चीस चौका सौ हो जाएगा। तो यहाँ से काटेंगे तो अठारह त्रिक चौवन, तो अट्ठारह परसेंट आपका क्या आ जाएगा रेट आ जाएगा। तो आपका रेट कितना हो जाएगा अट्ठारह परसेंट। यही हो गया इस प्रश्न का उत्तर मेरे प्यारे मित्रों, जबरदस्त तरीके से। ये हो गया मेरे प्यारे मित्रों आज का लेक्चर सेशन कैसा लगा मेरे प्यारे मित्रों, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर करें। कहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, ये मोहब्बत की दुकान है, ये मोहब्बत की दुकान है, मीठी पकवान है और अर्थमेटिक्स से ज़्यादा एडवांस आसान है। इसी आशा और उम्मीद के साथ, इसी जोश के साथ मेरे प्यारे मित्रों मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों राम राम, राधे राधे, जय हिंद।